नमस्कार, welcome to English Hindi grammar learning classes. यहाँ पर हम इंग्लिश और हिंदी दोनों ग्रामर को साथ साथ पढ़ाते हैं और इसीलिए ये हिंदी इंग्लिश लर्निंग प्लेटफॉर्म है। अभी हम एक्टिव वॉइस को passive वॉइस में ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं, बदल रहे हैं, चेंज कर रहे हैं। इससे पहले हम जो प्रेजेंट टेंस वाले हैं, प्रेजेंट टेंस के तीनों को फॉर्म को हम एक्टिव वॉइस से passive वॉइस में बदल चुके हैं। अब हम Past Tense में जो एक्टिव वॉइस होते हैं उनको passive वॉइस में कैसे बदलेंगे, आपको हम बता दें। वॉइस का जो इससे पहले वाला जो वीडियो है उसमें हम वॉइस के रूल बता चुके हैं, वो रूल स्टैंडर्ड रूल है। यहाँ पर जो कुछ भी बदल रहा है सिर्फ और सिर्फ verb के फॉर्म बदल रहे हैं। सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट होना है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट होना है और लास्ट में ऑब्जेक्ट से पहले बाई लगना है और verb का थर्ड फॉर्म आना है। ये तो एवरीवेयर कंफर्म है। जो एक्जुलरीज verb है, यहाँ पर क्या एक्जुलरीज verb चेंज होगा वो सब्जेक्ट के जो सेंटेंस जो टेंस है उसके अनुसार चेंज होगा। इसलिए मैं फिर एक से एक बार आपसे कहूँगा, अगर आपको वॉइस समझने में तनिक भी कठिनाई हो रही हो तो टेंस को एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए। टेंस के बारहों फॉर्म हमारे वीडियो पर एक एक करके अपलोड किए गए हैं, आप उनको देख सकते हैं। छोटे छोटे वीडियो हैं, आपके समझने में आसानी होगी। <clears throat> किसी भी वीडियो को हमने जानबूझ करके बल्कि नहीं बनाया है, <clears throat> बट कोई चीज़ हमने छोड़ा भी नहीं है। <clears throat> सारे चीज़ों को टू द पॉइंट आपको समझने के लिए बताया गया है। तो यहाँ पर हम Past Tense के एक्टिव वॉइस को passive वॉइस में कन्वर्ट करेंगे। तो Past Tense में भी सिंपल पास्ट चाहे पास्ट इंडेफिनिट टेंस, पहले पास्ट इंडेफिनिट कहते थे, आजकल लोग सिंपल पास्ट कहते हैं, दोनों बातें एक ही हुई। तो जो पास्ट इंडेफिनिट है इसका जो फॉर्म होता है टेंस, जब हम आपको पढ़ाए हैं हम आपको टेंस साथ साथ में बताते चल रहे हैं, सो that आपको बहुत पीछे भागना ना पड़े। तो जो हम टेंस आपको बताए हैं उसमें जो सेंटेंस का स्ट्रक्चर है उसमें सब्जेक्ट है, verb टू है और ऑब्जेक्ट है, बस। जो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में आपको कोई भी ज़्यादा मुश्किल काम नहीं करना है, सिंपली सब्जेक्ट होगा, verb सेकंड होगा, verb verb का फॉर्म तो याद करना पड़ेगा। सिर्फ अगर verb का वन फॉर्म याद किए हैं तो उससे आपका Past Tense काम नहीं चलेगा। <clears throat> तो इसलिए verb का सेकेंड फॉर्म आपको पास्ट इंडेफिनिट में लगाना है और उसके बाद से ऑब्जेक्ट है और एनी अदर कुछ बचा है तो <clears throat> जैसे ही रैन अवे दिखा हुआ, तो ही जो है सब्जेक्ट हो गया, रैन जो है verb हो गया, verb का सेकेंड फॉर्म, और रैन अवे ऑब्जेक्ट इसमें है नहीं। <clears throat> तो इस तरीके से यहाँ पर क्या है, irrespective of person, irrespective of gender, irrespective of number, सब में सेकेंड फॉर्म लग जाएगा। सिंपली सेकेंड फॉर्म लगा देना है, चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, चाहे मैस्कुलिन हो चाहे फेमिनिन हो, चाहे फर्स्ट पर्सन हो, सेकंड पर्सन हो, थर्ड पर्सन हो, सब में आपको बिना किसी मिस्टेक को मन में समझे हुए verb का सेकंड फॉर्म लगा देना है। Ram ate the food, Ram ने खाना खाया, हो गया। यहाँ पर चाहे ही एट हो जाए, आई एट हो जाए, you eight हो जाए, verb जो भी सब्जेक्ट आपको चेंज करना है कर लीजिए, ये एट जो है यहीं पर रहेगा, इसमें कोई एस ई एस नहीं जुड़ता है। तो इसलिए ये पास्ट इंडेफिनिट और भी आराम की चीज़ है। जब इसको हम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करते हैं तो हमें एक्जुलरीज verb क्रिएट करना है, बिना एक्जुलरीज verb का पैसिव वॉइस नहीं बन सकता। इसलिए जब पैसिव वॉइस बनाते हैं तो इसमें वाज और वेयर जो ऑब्जेक्ट महाराज हैं इनके रिक्वायरमेंट के अनुसार वाज और वेयर लगा देते हैं, verb के थर्ड फॉर्म कर देते हैं, बाई कर देते हैं, सब्जेक्ट कर देते हैं और हमारा पैसिव वॉइस बन गया। <clears throat> यहाँ पर Ram ate the food, the food was eaten by Ram. जब यहाँ पर हम निगेटिव बनाते हैं तो निगेटिव में क्या होता है, जो एट है ये did में आ जाता है और did not हो जाता है और एट का ईट हो जाता है, फर्स्ट फॉर्म में आ जाता है। जब हम निगेटिव बनाते हैं पास्ट इंडेफिनिट तो जो verb का सेकेंड फॉर्म है वो फर्स्ट फॉर्म में आ जाता है और सेकेंड फॉर्म को इंडिकेट करने के लिए did लगा देते हैं। निगेटिव है इसलिए नॉट हो गया। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी सेम हो जाएगा, the food was not eaten by Ram. यहाँ पर did कहीं दिखेगा नहीं आपको, क्योंकि वो did जो है ईट से ही आया है, एट का एट को ईट कन्वर्ट किए तो इसलिए did हो गया। <clears throat> यहाँ पर भी जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाएंगे उनमें जो एक्जुलरीज verb है चाहे डब्ल्यू एच करके हैं, इनको बाहर कर देंगे और बाकी सेंटेंस एज it is हो जाता है। बड़ी आसान है, बड़ी आराम से निकल जाएगा, इसमें कोई भी नया चीज़ नहीं पढ़ना है एक्सेप्ट सेकेंड verb को थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर देना है, वाज और वेयर ऐड कर देना है। इसके बाद से past continuous tense means something is going on, I N G form है ये, हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस पढ़ चुके हैं। तो जब present and present continuous tense पढ़ रहे थे तो उसमें भी हमने क्या किया, is R M के बाद बीइंग लगा दिए थे। जब पास्ट कंटिन्यूअस टेंस पढ़ेंगे तो वाज वेयर के बाद से बीइंग लगा देंगे। Ram was eating the food, ये एक्टिव वॉइस में हो गया। तो इसका स्ट्रक्चर क्या हो गया, जब हम टेंस पढ़ाते हैं तो सब्जेक्ट हो गया, वाज हो गया, verb वन हो गया, आईएनजी हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। तो इसमें मूलतः रूप से वाज वेयर होता है और verb का आईएनजी फॉर्म होता है, तो ये एक्टिव वॉइस हो गया। जब passive voice में कन्वर्ट करेंगे तो passive voice में चाहे जिस किसी भी टेंस का सब्जेक्ट हो जाए, जिस किसी भी टेंस का verb हो, passive voice में वो थर्ड फॉर्म वर्ब फॉर्म में आ जाएगा। तो थर्ड फॉर्म में आ जाएगा, उससे पहले बीइंग लगेगा और वाज वेयर लगा दीजिए। The food was being eaten by Ram. Not वाले के लिए वाज के बाद नॉट लगा दीजिए। इंट्रोगेटिव के लिए जब आप पूरा ये समझ लीजिएगा तब इंट्रोगेटिव कीजिएगा, क्योंकि इंट्रोगेटिव में जो एक्जुल कई बार एक्जुलिज verb को बाहर निकालते हैं और कई बार जो डब्ल्यू एच वाले हैं वो बाहर आ जाते हैं। <clears throat> जो तीसरा फॉर्म है वो Past perfect tense है। और जिस तरीके से प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में सब्जेक्ट जब सेंटेंस जब आप आते हैं तो सब्जेक्ट के बाद हैव और हैज होता है। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हैज और हैव होता है। Past perfect tense में हैज और हैव के जगह पे हैड होता है, चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, चाहे फर्स्ट पर्सन हो चाहे थर्ड पर्सन हो, चाहे मैस्कुलिन हो चाहे फेमिनिन हो, कुछ भी हो, हैड सब जगह होगा, यूनिवर्सली हैड होगा। तो सेंटेंस क्या बन जाएगा, Ram had eaten the food. चूंकि Past perfect tense है इसलिए अपने इसमें अपने आप ही verb का थर्ड फॉर्म होगा। तो ये verb के थर्ड फॉर्म को एज it is मुझे जब सेंटेंस हम फॉर्म करेंगे ऑब्जेक्टिव एक्टिव से passive में तो एज it is हम रख देंगे। इसको हमें learn करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमें learn क्या करना है, हैड के साथ बीन लगा देना है। हैड के साथ पहले जब हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस थे बनाए थे तो उसमें हम हैव और हैज के साथ बीन लगाए थे, अभी हम हैज हैड के साथ बीन लगा दिए। जैसे the food had been eaten by Ram, very easy, कोई नया चीज़ नहीं है इसमें। सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट के जगह पर रख दिए, ये सब्जेक्ट ram महाराज हैं, इनको ऑब्जेक्ट की तरह जगह पर रख दिए, और जो फूड जो है ऑब्जेक्ट है इनको हमने सब्जेक्ट की जगह पर रख दिया। हैड सबके साथ लगेगा, बीन ऐड कर दिए, verb थर्ड पहले से ही है और बाई लगा देना है, हो गया। Past perfect tense का वॉइस बन गया, कोई मुश्किल काम नहीं है। और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का <coughs> बनता नहीं है, सिर्फ तीन ही का हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। तो इस तरीके से प्रेजेंट टेंस में तीन, Past tense में तीन, छह तरह का अभी तक हम वॉइस कन्वर्ट करना एक्टिव वॉइस से passive voice में सीख चुके हैं। इसके बाद हम future tense का सीखेंगे। जहां कहीं भी कंफ्यूजन हो पीछे वाला वीडियो देखिए, ग्रामर है, सिस्टमेटिक पढ़ना है और सिस्टमेटिक पढ़ना है तो पीछे वाले वीडियो को देखना है। अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कीजिए, लाइक सब्सक्राइब कीजिए। कुछ कमेंट आपको डालना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट भी डालिए, हमें पता चलता रहे, फीडबैक मिलता रहना चाहिए कि हमें और किस तरीके से बनाना है। <clears throat> प्योर इंग्लिश यूज करें, प्योर हिंदी यूज करें, मिक्स करके जैसे कर रहे हैं वैसे करते रहें, स्पीड में चलें, स्लो में चलें। आपके जो कुछ भी व्यूज हैं आप कमेंट बॉक्स में डालिए, फीडबैक के अनुसार ही हम इसमें चेंजेस करेंगे, क्योंकि ये क्लासेस जो है वो आपके लिए है। आप अच्छी तरीके से ग्रामर सीख जाएं, हिंदी और इंग्लिश पर ग्रामर पर आपकी पकड़ मजबूत हो जाए और अपना जो भी कैरियर गोल है उस गोल में आप मेरिट लिस्ट में आए, ऊपर आए, यही हमारा ध्येय है। इसलिए आप भी सीखिए और बाकी लोगों को भी शेयर करके सीखने की प्रेरणा दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।